हंसते हुए, सोते हुए, रोते हुए, उड़ते हुए, बैठे हुए, ऐसे कई सारे तरह तरह के वर्ड्स हैं जो अंग्रेजी बोलने में समस्याएं आती हैं। आज के इस वीडियो में जानेंगे इन सभी वर्ड्स का क्या यूज है, क्या फॉर्मूला होता है, क्या ट्रिक्स होता है। इसे बनाने के लिए हम यूज करते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल को, जो कि प्रेजेंट पार्टिसिपल आपका verb का फोर्थ फॉर्म होता है। अब इसे सेंटेंस में कैसे यूज करते हैं, जैसे आप बोलते हैं प्रिया ने बैठे हुए आदमी के बारे में कुछ बताया। बैठे हुए, सोते हुए, खेलते हुए, दौड़ते हुए, इस प्रकार से जो आप बोलते हैं इसे ऐसे हम बनाते हैं कि Priya told something about a sitting man. Sitting man मतलब बैठे हुए आदमी, उड़ते हुए पक्षी फ्लाइंग बर्ड इस पर से बोलते हैं, सोते हुए आदमी स्लीपिंग मैन, ऐसे हम सेंटेंस बना सकते हैं। ऐसे बहुत सारे हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं। राहुल खेलते हुए बच्चे को पकड़ा, राहुल खेलते हुए बच्चे को पकड़ा और पीटा, दो दो आपका काम है। Rahul caught and beat, Rahul caught and beat playing children. Playing children मतलब खेलते हुए बच्चे, प्लेइंग चिल्ड्रन। यहाँ पर आपका देखिए verb का फोर्थ फॉर्म लग रहा है खेलते हुए के लिए या खेलते के लिए। इसी प्रकार से अमन ने उड़ते हुए पक्षी को मारा, उड़ते हुए, उड़ते हुए के लिए आपका बनेगा इस पर से कि Aman killed a flying bird, Aman killed a flying bird, Aman ने उड़ते हुए पक्षी को मारा। रवि गाना सुनते हुए बाजार जा रहा था, Ravi was going to market listening to music. Listening to music मतलब गाना सुनते हुए, इस पर से खेलते हुए प्लेइंग, ऐसा बोल सकते हैं। सुमन गाते हुए चिड़िया को सुन रहा है, सेंटेंस होगा Suman is listening to a singing bird. Singing bird मतलब गाती हुई चिड़िया, ऐसे आप सुनने के लिए या आप सिंगिंग बर्ड मतलब हो गया गाती हुई चिड़िया। आप शायद यहाँ पर गाने के लिए आप अलग वर्ड भी यूज कर सकते हैं, कई सारे अलग अलग वर्ड हैं गाइस जो आप यहाँ पर यूज करेंगे। वाइल, वाइल का मतलब होता है करते करते या के दौरान, इसके बाद भी आप verb का फोर्थ फॉर्म यूज करते हैं जो इस पर से मीनिंग देता है आपका। जैसे वो खाने के दौरान टीवी देख रहा था या वो खाते खाते टीवी देख रहा था, दोनों तरीके से हम बोलते हैं he was watching TV while eating. While के बाद आपका verb जो आएगा वो फोर्थ फॉर्म में आएगा और ये बताएगा कि कोई काम करते करते मैं कर रहा था, मतलब कि दो काम एक साथ हो रहा था, एक ही समय में दो काम हो रहा था। हम लोग पढ़ने के दौरान हंसने लग गए, तो सेंटेंस होगा we started laughing while reading, मतलब हंसना और पढ़ना दोनों साथ ही साथ हो रहा था, एक ही टाइम पे हो रहा था। तो I hope कि आप समझ पा रहे हैं।
तुम लोग खाने के दौरान पानी नहीं पीते हो, खाने के दौरान कोई काम करते हो मतलब दो काम एक साथ करते हो, नेगेटिव है इसलिए यहाँ पर आपका नहीं लगा हुआ है। You don't drink water while eating, खाने के दौरान वाइल ईटिंग या खाते खाते वाइल ईटिंग, दोनों के लिए आप इस बार से बनाएंगे। बाय, बाय का मतलब हो जाएगा कोई काम करके या फिर करने के बाद। इसके बाद भी आप verb का फोर्थ फॉर्म यूज करते हैं। इसका मीनिंग इस पर से होगा सेंटेंस में कि वो खाना खा करके बाजार जाएगा या वो खाना खा के बाजार जाएगा। सेंटेंस होगा he will go to market by eating food. By eating मतलब खाना, मतलब कि खाकर, बाय ईटिंग मतलब खाकर, फूड मतलब खाना, बाय ईटिंग फूड खाना खाकर। हम लोग अपना काम करके वहां जाएंगे, तो अपना काम करके, कोई काम करके तो बाय के साथ लिखेंगे और बाय के साथ आपका verb का फोर्थ फॉर्म यूज होगा। We will go there by doing our work, हम लोग वहां जाएंगे बाय डूइंग our work, अपना काम करके। ऐसे आप सेंटेंस कई सारे बना सकते हैं। मैं पत्र लिखकर सोने जाऊंगा, I will go to sleep by writing a letter. By writing a letter पत्र लिखकर। आप चाहे तो बाय के जगह पर आप आफ्टर भी यूज कर सकते हैं गाइस, don't worry. जहां जहां पर भी आपने बाय यूज किया है वहां पर भी आप यूज कर सकते हैं आफ्टर। तो ऐसे आप सेंटेंसेस बना सकते हैं। बाय राइटिंग अ लेटर तो आप बोल सकते हैं after writing a letter. By doing our work तो after doing our work. By eating food तो आप बोल सकते हैं आफ्टर ईटिंग फूड। तो सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं। कोई काम करने जा रहा है, सो रहा है, खेल रहा है, जब आप ऐसे बता दें कि परसेंट में कोई काम कर रहा है, सो रहा है, खेल रहा है, दौड़ रहा है, हंस रहा है, ऐसा बोलते तो आप इस पर से बनाते हैं verb का फोर्थ फॉर्म से और वो आपका प्रेजेंट टेंस में होता है। जैसे आप बोलते हैं रमेश आठ महीनों से इस कंपनी में काम कर रहा है, तो सेंटेंस आपका बनेगा Ramesh has been working in this company for eight months. यहाँ पर आपको देखिए वर्किंग किसके साथ, हैज बीन के साथ आपका वर्किंग, और ये वर्क आपका verb है जो कि फोर्थ फॉर्म में आया हुआ है। तो आप समझ पाने कि verb का फोर्थ फॉर्म हम अलग-अलग तरीके से कितने जगहों पर हम यूज कर सकते हैं। प्रिया 2021 से परीक्षा की तैयारी कर रही है। सेंटेंस होगा Priya has been preparing for the examination since 2021। यहाँ पर देखिए Priya has been preparing, prepare आपका verb है जो कि verb का फोर्थ फॉर्म में आया हुआ है। इसी बार से हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं तो हम ऐसे बनाते हैं कि we are playing cricket, we are playing cricket, हम लोग क्रिकेट खेल रहे हैं। यहाँ भी आपका आर के बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म आया हुआ है। तो आप देख पा रहे हैं कि सेंटेंस हम कैसे बना पा रहे हैं। तुम एक पत्र लिख रहे हो, you are writing a letter, you are writing a letter, तुम एक पत्र लिख रहे हो, यहाँ पर भी आपका आर के साथ verb का फोर्थ फॉर्म आया हुआ है।
जहां पर कोई काम कर रहे हो तो आप लगाएंगे is M R के साथ, और जब हम किसी टाइम से कोई काम कर रहे हैं तो फिर हम लगाएंगे हैज बीन या have been के साथ verb का फोर्थ फॉर्म। आगे मेरे पास कोई काम सीख रहा था, सीख रहा था, खा रहा था, लिख रहा था, अगर ऐसा आए तो इसके लिए हम यूज करते हैं verb का फोर्थ फॉर्म पास्ट टेंस में। जैसे कि वे लोग बचपन से दिल्ली में रह रहे थे, they have been living in Delhi since childhood. Since childhood बचपन से, सिंस मतलब हो गया यहाँ पर आपका से, और लिविंग आपका हैड बीन के साथ आ गया जो कि आपका verb का फोर्थ फॉर्म है आपका लिविंग। राहुल अंग्रेजी सीख रहा था, राहुल वाज लर्निंग इंग्लिश। यहाँ पर देखिए आपका वाज के बाद verb का फोर्थ फॉर्म आ गया। तो आप देख पा रहे हैं कि दोनों सेंटेंस में अंतर है। वे लोग बचपन से दिल्ली में रह रहे थे, ये आपका अंतर है, और राहुल अंग्रेजी सीख रहा था, ये दोनों अंतर है। बल्कि आपका दोनों सेंटेंस के लास्ट में आपका रहा था, रही थी है, लेकिन अंतर है। अंतर ये है कि पहले वाले सेंटेंस में आपका टाइम दिया हुआ है कि बचपन से, सुबह से, दो घंटे से, दो सालों से, इस पर से आपका रहेगा, लेकिन आपके सेकंड वाले सेंटेंस में कोई टाइम नहीं रहेगा। अगर टाइम रहेगा तो फिर आपको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, और अगर टाइम नहीं है तो फिर आप वाज वर के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगाएंगे, और अगर टाइम है तो हैड बीन के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगाएंगे। अंतर आपका सिर्फ इतना है। वो नदी में नहा रहा था, he was swimming in the river. इसमें कोई टाइम नहीं है तो आप वाज के साथ जो भी जैसा भी आपका सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार आप वाज से वर लगाएंगे और उसके बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म आ जाएगा। हम लोग 2025 से क्रिकेट खेल रहे थे, सॉरी हम लोग 2005 से क्रिकेट खेल रहे थे। सेंटेंस होगा we had been playing cricket since 2005। 2005 से ये आपका टाइम है, इसी के कारण आपका यहाँ पर हैड बीन लगा। अगर हम ये टाइम हटा दे तो फिर आपको हैड बीन के जगह पर आपको वर लगाना होगा कि we were playing cricket, ऐसा बोल सकते हैं। तो आप ऐसे सेंटेंस बना सकते हैं कई सारे। आगे है कोई काम क-, कोई काम जो आपका जा रहा होगा, जाना आपका verb है, जा रहा होगा, कर रहा होगा, सुन रहा होगा, अगर ऐसा काम है तो आप बोलेंगे इस बार से फ्यूचर में आप लगाएंगे verb का फोर्थ फॉर्म, मतलब कि वो अंग्रेजी सीखती रहेगी, कोई काम करती रहेगी। सेंटेंस होगा she will be learning English. यहाँ पर देखिए आपका will be के बाद verb का फोर्थ फॉर्म आया हुआ है। इसी बार से तुम फरवरी से इस कंपनी में काम करते रहोगे, यहाँ पर आपका टाइम आ गया फरवरी से, इससे हम डेट में भी आगे जानेंगे। You will have been working in this company from January, from February आपका फरवरी महीना है तो फ्रॉम फेब्रुअरी आप ऐसे बोल सकते हैं। वो बाजार से आ रहा होगा, he will be going to market. Will be के बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म आ जाएगा क्योंकि इस सेंटेंस में कोई भी टाइम आपका नहीं है, जैसा कि आपका इस सेंटेंस में फरवरी से लिखा हुआ है।
मैं बाइक चलाता रहूंगा, I will be riding a bike. मैं कोई काम करता रहूंगा या फिर कर रहा हूंगा, ऐसा बोलने के लिए will be के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगा सकते हैं। verb का फोर्थ फॉर्म मीन्स verb का चौथा रूप आपका लगेगा। आपका प्रीपोजिशन के साथ भी कुछ verbs लगते हैं, जैसे कि आपका फोर है, फोर के बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म लगेगा, बिफोर के साथ लगेगा, आफ्टर के साथ लगेगा, इसी बार से विदाउट के बाद लगेगा। ये सब का हिंदी भी लिखा गया है। विदाउट आए, फोर आए, बिफोर आए, आफ्टर आए, कोई भी आए, इसके बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म लगेगा ही लगेगा। वो नौकरी पाने के लिए संघर्ष कर रहा है, सेंटेंस आपका किस प्रकार से बनेगा? नौकरी पाने के लिए, तो के लिए के लिए क्या लगेगा? फोर लगेगा। सेंटेंस होगा he is struggling for getting a job. For के बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म लगा है। कुछ बोलने से पहले सोचो, तो पहले पहले के लिए आप लगाएंगे बिफोर, तो सेंटेंस होगा think before speaking something. Before के बाद आपका जो verb है स्पीकिंग, ये आपका फोर्थ फॉर्म में आया हुआ है। इस बार से वो संघर्ष करने के बाद स्टेज पर बोल रहा है, सेंटेंस होगा he is speaking on the stage after struggling. After struggling, struggle आपका एक verb होता है जो कि आपका फोर्थ फॉर्म में यहाँ पर दिख रहा है, जो कि आफ्टर के बाद है। इसी बार से है उसने बिना सोचे जोखिम उठाया, सेंटेंस होगा he took a risk without thinking. Without thinking means बिना सोचे, बिना सोचे ऐसा आप बोल सकते हैं। सेंटेंस आप ऐसे कई सारे बना सकते हैं। प्रीपोजिशन के बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म आता है, इतना ध्यान रहे। आपको टू के टू को छोड़कर बाकी सभी के साथ आप लगा सकते हैं verb का फोर्थ फॉर्म, लेकिन टू के बाद भी कई सारे ऐसे सेंस हैं जहां पर verb का फोर्थ फॉर्म आता है। verb का फोर्थ फॉर्म मतलब आपका लगेगा कोई काम किसी टाइम से कर रहा है, जैसे कि हम लोग बचपन से अंग्रेजी बोल रहे हैं, तो we have been speaking English since childhood. क्या बात है, किसी टाइम से आपका, इसलिए आपका टाइम है लगा हुआ है, इसलिए आपका have been के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ है। इस बार से तुम लोग दो बजे से मैच खेल रहे हो, you have been playing the match since two o'clock. यहाँ पर आप देख रहे हैं कि किसी टाइम से, दो बजे से, दो घंटे से, पांच सालों से, दस मिनटों से, यह भी आपका टाइम है, तो टाइम है तो इसके साथ आपको have been या हैड बीन या फिर हैज बीन के साथ बनाना होगा प्रेजेंट या पास्ट में। रवि तीन घंटे से काम कर रहा है, Ravi has been working for three hours, ऐसा आप बना सकते हैं। आगे मेरे पास verb का फोर्थ फॉर्म यूज करेंगे, कोई काम किसी टाइम से कर रहा था, जैसे कि प्रिया सुबह से खाना पका रही थी, Priya had been cooking food since morning, कोई टाइम से था। इसी बार से वे लोग चार वर्षों से वहां काम कर रहे थे, they had been working there for four hours, चार वर्षों से हैं, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा फोर फोर ईयर्स। ईयर्स मीन्स आपका वर्षों हो जाएगा, ईयर मतलब आपका साल होता है, वर्ष होता है। तुम पांच मिनटों से उसका इंतजार कर रहा था, you had been waiting for him for five minutes. किसी टाइम से, टाइम से और आपका सेंटेंस पास्ट में, तो इसके कारण आपका हैड बीन के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगा हुआ है। कोई भी डाउट नहीं है, सेंटेंस आप ऐसे बना सकते हैं।
verb का फोर्थ फॉर्म से बताएगा कोई काम किसी टाइम से कर रहा होगा, फ्यूचर में कर रहा होगा। मैं जनवरी से अंग्रेजी सीख रहा होऊंगा, सेंटेंस होगा I will have been learning English from January. यहाँ पर आपका will have been लगा हुआ है, फ्यूचर है इसलिए इसके बाद आपका verb का फोर्थ फॉर्म लगेगा। सभी सेंटेंस में आपका will have been के साथ verb का फोर्थ फॉर्म लगेगा जो बताएगा कोई काम किसी टाइम से कर रहा होगा। इस बार से वो दो बजे से वहां खेल रहा होगा। He will have been playing there from two o'clock. From two from two o'clock मतलब दो बजे से। से के लिए यहाँ पर आपका फ्रॉम लगा हुआ है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि फ्रॉम हम कहाँ पर यूज करते हैं। तुम लोग पांच जनवरी से उसके साथ रहा रहा होगा। सेंटेंस होगा you will have been living with him from five January या फिफ्थ जनवरी भी आप कर सकते हैं। सेंटेंस आप ऐसे कई सारे बना सकते हैं। So guys thanks for watching, that's all for today.